दोस्तों, अगर आप थंबनेल देख के इस चैनल पे आए हैं, इस वीडियो पे अगर आए हैं तो अगर आपके पास दो से तीन मिनट का टाइम है तो इस वीडियो को पूरा देख ही लेना, पहली बात ये। और दूसरी बात दोस्तों, ये मछली जो आपको दिख रहा है वीडियो में, ये रूपचंदा मछली है और सच में ये मछली खतरनाक है। इसका आपको जबड़ा दिख रहा होगा, इसका जबड़ा दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मतलब मजबूत होता है। इसके दांत एकदम बहुत बड़े बड़े होते हैं और बहुत मतलब ख़तरनाक मछली होता है। फिर भी इसको किसान पालते हैं। किसान इसको इसलिए सिर्फ नहीं पालते हैं कि सिर्फ किसान को फ़ायदा हो, किसान को फ़ायदा भी होता है इस मछली में, मतलब कि मार्केट में जितने भी मछली हैं उससे ये मछली का रेट ज़्यादा रहता है, इसलिए किसान इसको पालते हैं। खतरनाक भले ही है लेकिन किसान इसको पालते हैं। और एक इससे आपको भी फ़ायदा होगा, अगर आप इस मछली को खाओगे तो आपको भी बहुत सारे फ़ायदे होंगे। इसमें vitamin B three, vitamin B twelve, vitamin D, जैसे कि दिमाग तेज़ हो जाता है इस मछली को खाने से, खून की कमी अब वो आपके बॉडी में रहता है उससे छुटकारा आपको मिल जाएगा डेफिनेटली। पाचन तंत्र मजबूत हो जाएंगे, आयरन की कमी है तो वो आपके आयरन की कमी ख़त्म हो जाएंगे, हड्डी अगर आपका कमज़ोर है तो वो ख़त्म हो जाएंगे, मांसपेशियां कमज़ोर है तो वो मजबूत हो जाएंगे। आप समझ लो ना कि अगर इस मछली को cancer पीड़ित इंसान रोगी अगर खाएंगे तो उनको भी छुटकारा मिल जाएगा इस मछली से। इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं इस मछली में। मैं एक बात आपको कहना चाहता हूँ कि अगर आपको ऐसा लगता है तो इस वीडियो को शेयर करें जो कि cancer पीड़ित इंसान तक ये वीडियो पहुँच जाए, प्लीज़ दोस्तों। और थोड़ी सी मैं अपनी बात कर देता हूँ, आपको मेरा वीडियो अगर देखे होंगे पहले से तो आपको भी पता होगा कि मेरा पैर टूट गया था, फ्रैक्चर हो गया था, और मैंने खुद इस मछली को पालता हूँ। मैं खुद इस मछली का सेवन किया, मुझे फ़र्क दिखा, एकदम फ़र्क दिखा, इसलिए मैं इस मछली पे विश्वास थोड़ा करता हूँ। मुझे फ़र्क दिखा इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। सो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और इस वीडियो को तो शेयर कर ही दें, अभी कर दें दोस्तों, मेरे लिए नहीं किसी और के लिए, किसी की भलाई के लिए। धन्यवाद।